नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। धनबाद में एक पत्नी अपने पति के घर के बाहर एक महीने से धरने पर बैठी है। उसका कहना है कि पति के डॉक्टर बनते ही ससुराल वालों ने उसे अलग कर दिया। अब वह न्याय के लिए इस ठंड में घर के बाहर जमीन पर बैठी है। मामला जिले के सरायढेला थाना क्षेत्र के बाबूनगर का है, जहां बिहार के मधुबनी की रहने वाली कांति पासवान इंसाफ की गुहार लगा रही है। उसका कहना है कि साल 2009 में अशोक पासवान के साथ उसका अफेयर हुआ। शादी से पहले उसने जबरदस्ती उसके साथ संबंध बनाए। इस बीच जब वो प्रेग्नेंट हुई तो दो बार जबरन गर्भपात कराया। फिर साल 2014 में दोनों ने मधुबनी कोर्ट में जाकर शादी कर ली। अब अशोक पासवान डॉक्टर बन गया है तो उसके घर वाले दहेज की लालच में कहीं और शादी करना चाह रहे हैं। कांति का आरोप है कि घर वालों ने उससे पाँच लाख रुपए मांगे थे। उसके घर वाले गरीब हैं, इसलिए दे नहीं सके तो उसे घर से बाहर निकाल दिया। घर से बाहर निकाले जाने के बाद 6 दिसंबर 2023 से ही वह धरने पर बैठी है। अशोक घर से गायब है और उसने अपना फ़ोन नंबर भी बदल लिया है। वो अपने परिवार के संपर्क में है, लेकिन मुझसे बात नहीं कर रहा। महिला का आरोप है कि अशोक पासवान ने एमबीबीएस कंप्लीट कर लिया, डॉक्टर बन गया तो पत्नी मानने से इनकार कर रहा है। वो ससुराल में रहना चाह रही हूँ तो सास ससुर घर घुसने नहीं दे रहे। कांति का कहना है कि उसके पास दोनों की फोटो और कोर्ट मैरिज के पेपर भी हैं। पति गायब है और ये लोग मारपीट कर रहे हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।